नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से एक और नई वीडियो में। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि 9 फरवरी 2024 को जो काउंसलिंग हुई है उसकी जो अपडेट थी, कितनी सीटें जो हैं वो फिल हो चुकी हैं, कितनी सीटें रह गई हैं, कितने स्टूडेंट्स ने डिनाई कर दिया है, कौन से स्टूडेंट एबसेंट थे, उसके बारे में सारी जो जानकारी है वो पिछली वीडियो में मैंने अपलोड कर दी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो देख लीजिए। तो आज की इस वीडियो में आ, मैं बात करूंगा, आपके जैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि कौन सी डाइट्स में अब कितनी सीटें रह गई हैं, तो क्या आपको आ, उन डाइट्स में या ऐसी की जो सीट्स है वहाँ पर आपको चांस मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उसके रिगार्डिंग आपको आज की इस वीडियो में सारी जो जानकारी है मैं प्रोवाइड करूँगा। तो प्लीज़ आप कोई पेन या पेज ले लीजिए, जिससे कि आप अपने डाइट्स के अकॉर्डिंग या सभी डाइट्स की जो कितनी सीटें हैं उसके अकॉर्डिंग आप जो इन्फॉर्मेशन है वो नोट कर लीजिए। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो सबसे पहले जो डाइट है वेरका अमृतसर में, तो उसकी सीटों की बात करूँगा मैं। तो मैं यहाँ पर आपको जनरल, बीसी, एससी सभी कैटेगरी की जो सीटें हैं उसके बारे में बता दूंगा आपको। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा अमृतसर डाइट की। तो यहाँ पर जो जनरल सीटें हैं अभी अवेलेबल हैं, बीसी कैटेगरी की भी सीटें अवेलेबल हैं, और अगर ऐसी कैटेगरी की बात करूँ तो उनकी भी सीटें यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर एक छोटी सी छोटी सी एक बात बता दूं कि जो बीसी एससी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो 10-10 सीटें होती हैं सभी डाइट में। तो जैसे 15 डाइट्स हैं तो सभी डाइट्स में 10-10 सीटें होंगी। बीसी कैटेगरी की 10 सीट है, SC R and O category की 10 सीट है, SC M and B category की 10 सीट होंगी, यानी कि सभी कैटेगरी की आपको 10-10 सीटें जो हैं वो मिलने वाली है। तो अमृतसर डाइट में अभी भी सभी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो अवेलेबल हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा डाइट बठिंडा में, देव डाइट है वहाँ पे। तो इस डाइट में जो जनरल कैटेगरी है, बीसी कैटेगरी है या SC R R and O category जो है उसकी जो सीटें हैं वो सभी फिल हो चुकी हैं। तो जो एम एंड बी कैटेगरी है उनकी जो सीटें हैं अभी भी अवेलेबल हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा फरीदकोट डाइट की। तो यहाँ पर आपको आ, कोई भी जनरल, बीसी या SC R and O category की कोई भी सीट देखने को नहीं मिलेगी, सभी सीटें जो हैं फुल हो चुकी हैं। तो यहाँ पर सिर्फ एम एंड बी कैटेगरी की जो सीटें हैं वही रह गई हैं। तो नेक्स्ट मैं बात करूंगा फतेहगढ़ साहिब डाइट की। तो यहाँ पर आपको जनरल कैटेगरी की, बीसी कैटेगरी की, एससी कैटेगरी की सभी की जो सीटें हैं वो आपको वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगी। तो आप अगर कैटेगरी के साथ रिलेटेड हैं तो आपको वहाँ पर सीट भी मिल जाएगी। नेक्स्ट मैं बात करूंगा फिरोज़पुर डाइट की। तो जैसे मैंने पिछली वीडियोस में भी कई बार बताया कि जो फिरोज़पुर डाइट ऐसी डाइट है जहां पर जो सीटें हैं वो जल्दी फिल हो जाती हैं। तो यहाँ पर सिर्फ M and B category SC उनकी जो सीटें हैं वही रह गई हैं, बाकी सभी से जो सीटें हैं वो फिल हो चुकी हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा गुरदासपुर डाइट की। तो गुरदासपुर डाइट में जो ऐसी कैटेगरी है उनकी जो सीटें हैं वो अभी भी अवेलेबल हैं, बाकी सीटें जो हैं वो फिल हो चुकी हैं।
नेक्स्ट मैं बात करूंगा होशियारपुर डाइट की, तो यहाँ पर आपको सभी कैटेगरी की जनरल, बीसी, एससी सभी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो मिल जाएंगी। काफ़ी सारी जो सीटें हैं अभी भी होशियारपुर डाइट में हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगा जलंधर डाइट की, तो जलंधर डाइट में भी आपको सभी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो देखने को मिल जाएंगी। तो आप अगर जलंधर डाइट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको आराम से जो एडमिशन है वो मिल जाएगी, सीटें काफ़ी हैं वहाँ पर। नेक्स्ट मैं बात करूंगा कपूरथला डाइट की, तो कपूरथला डाइट में भी आपको जनरल, बीसी, एससी कैटेगरी की सभी की जो सीटें हैं वो देखने को मिलेंगी, अभी भी वहाँ पर अवेलेबिलिटी है। नेक्स्ट मैं बात करूंगा लुधियाना डाइट की, जगराऊं डाइट की, तो यहाँ पर आपको बीसी कैटेगरी की सीटें नहीं मिलेंगी, वो फिल हो चुकी हैं आज। तो आपको जनरल कैटेगरी की, एससी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो अभी भी वहाँ पर अवेलेबल हैं, कोई भी फिल नहीं हुई है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा डाइट बुढलाडा, अहमदपुर, मानसा की, तो जैसे मैंने पिछली वीडियोस में भी कई बार बताया है कि सबसे पहले जो डाइट में सीटें जो फुल हुई हैं वो है मानसा डाइट। तो यहाँ पर आपको किसी भी कैटेगरी की जो सीट है वो नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर मैं कैटेगरी की अगर बात करूँ तो यहाँ पर मैं बीसी एससी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। अदर कैटेगरी की बात जो है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगा, जो जब आपकी काउंसलिंग होगी। तो फिलहाल अभी मैं एससी कैटेगरी, बीसी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको कोई भी सीट नहीं मिलेगी मानसा डाइट में, आपको प्राइवेट कॉलेज में ही प्रेफर करना पड़ेगा अगर आप मानसा डाइट में काउंसलिंग के लिए जाते हैं तो। नेक्स्ट मैं बात करूँगा डाइट श्री मुक्तसर साहिब की, तो यहाँ पर भी सभी सीटें जो हैं फुल हो चुकी हैं, तो सिर्फ एम एन बी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो कुछ रह चुकी हैं। नेक्स्ट मैं बात करूँगा पटियाला डाइट की, तो यहाँ पर आपको जनरल कैटेगरी की सभी जो सीटें फुल हो चुकी हैं, बाकी B C S C category की सीटें अभी भी वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो आपको सीट वहाँ पर मिल सकती है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा रोपड़ डाइट की, तो रोपड़ डाइट में भी अभी बी सी कैटेगरी की कुछ सीटें ही हैं, बाकी जनरल और एस सी कैटेगरी की सभी जो सीटें हैं वो आपको वहाँ पर अवेलेबल मिल जाएंगी, तो आपको वहाँ पर जो एडमिशन है या सीट जो है वो मिल सकती है। नेक्स्ट मैं बात करूँगा संगरूर डाइट की, तो संगरूर डाइट में जनरल कैटेगरी की और बीसी एससी कैटेगरी की कोई भी सीट नहीं है। तो यहाँ पर सिर्फ आपको एम एन बी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो देखने को मिलेंगी। वहाँ पर आपको ऐसी एम एन बी कैटेगरी के जो कैंडिडेट होंगे उनको वहाँ पर सीट जो है वो मिल सकती है। तो यहाँ पर आपने नोट कर लिया होगा। तो एक बात आपको यहाँ पे बता दूँ कि जिन डाइट्स में अब सीट नहीं है तो अब आपकी जो काउंसलिंग होगी वो ऐसी कैटेगरी की होगी। तो जैसे मैंने मेन मेन आपको डाइट बता दी, एक बार फिर से बता देता हूँ शॉर्टकट में कि जो बठिंडा डाइट है वहाँ पर R and R and O category की जो सीटें हैं वो नहीं हैं, फरीदकोट में भी नहीं है, तो फतेहगढ़ साहिब में है, फिरोज़पुर में भी नहीं है। इसी तरह मानसा डाइट में, श्री मुक्तसर डाइट में आ, और संगरूर डाइट में ऐसी आर एंड ओ कैटेगरी की जो सीट्स है वो फुल हो चुकी हैं। तो बाकी जो डाइट्स है वहाँ पर अवेलेबल हैं। और एम एन बी की बात करूँ तो सभी डाइट में एम एन बी कैटेगरी की जो सीटें हैं वो अभी भी अवेलेबल हैं। तो जिन डाइट्स में आपको अगर दस सीटें हैं क्योंकि तो अगर आपको डाइट में दस सीटों में से अगर आपको जो सीट है वो नहीं मिलती है तो आपने पहले से ही प्रिपेयर होके जाना है कि आपने किसी और डाइट में या फिर और किसी प्राइवेट कॉलेज में जाना है। तो आज की काउंसलिंग की बात करूँ या पिछली काउंसलिंग की बात करूँ तो ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स हैं वो अगर उनको अपनी डाइट में अपनी चॉइस का जो स्टेशन है वो नहीं मिलता है तो वो प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं। तो इसलिए प्राइवेट कॉलेज जो हैं वहाँ पर भी जो सीटें हैं वो काफ़ी जल्दी से जो हैं वो फिल हो रही है। जैसे मानसा है, मुक्तसर साहिब है, संगरूर है या फिर फिरोज़पुर की बात करूँ तो यहाँ पर प्राइवेट कॉलेज में भी काफ़ी सारी जो सीटें हैं वो फुल हो रही हैं। तो इसलिए आप पहले से ही एडजस्ट करके जाइएगा कि अगर आपने किसी कॉलेज में एडमिशन लेनी है तो वो कौन कौन से हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी डिटेल्स है आज की इस वीडियो में कौन सी डाइट में कितनी सीटें रह गई हैं। तो यहाँ पर कुछ जो क्वेश्चंस आए हैं, जो पिछली वीडियो थी उसमें भी कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं कि जो ऐसी सीट्स हैं वो कितनी रहेगी, तो मैंने आपको डाइट वाइज जो इन्फॉर्मेशन है वो बता दी है। इसी तरह एक और चीज़ पूछी गई है कि जो क्लासेस हैं वो कब से स्टार्ट होंगी डाइट में, काउंसलिंग सेकंड काउंसलिंग कब होगी, उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो काफ़ी जो क्वेश्चन या क्यूरीज हैं वो सेकंड काउंसलिंग के बारे में आ रहे हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में सेकंड काउंसलिंग के बारे में और आपकी जो क्लासेस है वो कब से स्टार्ट होंगी उसके रिगार्डिंग सारी जो इन्फॉर्मेशन है नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको सारी जो जानकारी है वो मिल जाएगी। तो फिलहाल आज की इस वीडियो में यही सारी इन्फॉर्मेशन है, काउंसलिंग में कितनी सीटें रह गई हैं, किस स्टेट में रह गई हैं। तो कोशिश करिएगा कि आप दो या तीन चॉइस ज़रूर लेके जाइएगा। बाकी आपके जो डॉक्यूमेंट्स है वो कंप्लीट होने चाहिए। काफ़ी सारी जो स्टूडेंट्स हैं डॉक्यूमेंट कंप्लीट ना होने का कारण रह जाते हैं। किसी ने क्वेश्चन भी पूछा है कि अगर उनकी जो डीएमसी है या उनका रीपियर है या फिर उनके पास फाइनल डीएमसी नहीं है तो क्या उनकी एडमिशन होगी। तो कुछ डाइट्स में जो प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हैं चेक करने के बाद ही उनको जो सीट जो है वो अलॉट की जाती है। तो एक टेलीग्राम पर एक लड़की ने भी मैसेज किया था कि कुछ डाइट है वहाँ पर गैप सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, आपका जो मदर फादर का आधार कार्ड है वो भी मांगा जाता है, आपकी बैंक की पासबुक की फ़ोटोकॉपी भी मांगी जाती है। तो ये चीज़ें भी आप साथ में लेके जाइएगा। बाकी कुछ डाइट्स हैं ये चीज़ें मांगती हैं, बट बाकी काफ़ी सारी जो डाइट्स हैं वहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं मांगी जाती हैं, जस्ट आपके जो मेन डॉक्यूमेंट्स हैं वो ले लिए जाते हैं। बट बाकी डिपेंड करता है कॉलेज की जो एडमिशन वाली जो कमेटी है वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपसे लेते हैं, जो आपको जो उनकी रिक्वायरमेंट होगी उसके अकॉर्डिंग आपको जो डॉक्यूमेंट्स है वो प्रोवाइड करने पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आपकी अभी काउंसलिंग है तो आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ ज़रूर साथ में लेके जाइएगा, चाहे वो एससी कैटेगरी है चाहे बीसी कैटेगरी है, आप किसी भी कैटेगरी के साथ रिलेटेड हैं तो आपको फाइव थाउजेंड जो टोकन मनी है या फिर जो फ़ीस है वो आपको पहले पे करनी पड़ेगी, तो वो ज़रूर साथ में लेके जाइएगा। बाकी फिर भी अगर आपकी कोई क्यूरी या कोई क्वेश्चन होगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल में कोई बात पूछनी है वहाँ पे पूछ सकते हैं, या फिर हमें इंस्टा पर भी डीएम करके आप कोई भी क्वेश्चन जो है वो पूछ सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा, जल्दी मिलूँगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।